हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 7 मई से संबंधित उत्तर प्रदेश करंट अफेयर और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे ये क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी pdf डाउनलोड करनी है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इसकी pdf डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए और फिर सारी pdf डाउनलोड कीजिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने राज्य के गांव में कोविड रोगियों की शीघ्र पहचान के लिए 5 दिवसीय अभियान शुरू किया है? ऑप्शन नंबर ए है गुजरात, बी है राजस्थान, सी है उत्तर प्रदेश और डी है बिहार। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के गांवों में कोविड रोगियों की शीघ्र पहचान के लिए 5 मई 2021 से 5 दिवसीय अभियान शुरू किया है। विशेष अभियान राज्य के सत्तानवे हज़ार गांवों में 9 मई 2021 तक 5 दिनों तक चलेगा। कोविड रोगियों की शीघ्र पहचान करने के लिए स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं की एक टीम घर-घर जाएगी। टीमों को 10 लाख दवा किट प्रदान किए गए हैं। तो दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के गांवों में कोविड रोगियों की शीघ्र पहचान करने के लिए एक 5 दिवसीय अभियान शुरू किया है और इस अभियान के तहत स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं की एक टीम होगी जो कि घर-घर जाएगी। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये अभियान कब से कब तक चलेगा? 5 मई 2021 से लेकर के 9 मई 2021 तक ये अभियान चलेगा। अब दोस्तों, अगर उत्तर प्रदेश के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में देखें तो उत्तर प्रदेश का पुराना नाम क्या है? तो संयुक्त प्रांत उत्तर प्रदेश का पुराना नाम है और इसे यूनाइटेड प्रोविंस भी कहते हैं। उत्तर प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो ध्यान रखना है 80। और उत्तर प्रदेश में राज्यसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो वो है 31। और उत्तर प्रदेश में विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो ये है 404। और उत्तर प्रदेश में जो विधान परिषद की सीटों की संख्या है वो कितनी है? तो वो है 100। और उत्तर प्रदेश में जो प्रमुख जनजातियां हैं वो कौन-कौन सी हैं? तो ध्यान रखना है बुक्सा, थारू, राजी, जौनसारी, ये उत्तर प्रदेश की प्रमुख जनजातियां हैं। और दोस्तों, उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां कौन-कौन सी हैं? तो गंगा, यमुना, गोमती, चंबल, सोन और घाघरा, ये उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां हैं। और दोस्तों, उत्तर प्रदेश में एक प्रमुख वन्य जीव अभ्यारण्य है, वो कौन सा है? तो चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य, ये उत्तर प्रदेश का प्रमुख वन्यजीव अभ्यारण्य है।
और उत्तर प्रदेश का एक प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान है जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है और वो कई बार पूछा भी गया है। कौन सा है? तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। और दोस्तों उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य क्या है? तो कथक उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। और उत्तर प्रदेश में जो प्रमुख परियोजनाएं हैं वो कौन-कौन सी हैं? तो रिहंद परियोजना ये रिहंद नदी पर है, रामगंगा परियोजना ये रामगंगा नदी पर है और शारदा परियोजना ये शारदा और गोमती नदी पर है। अब दोस्तों परियोजना से संबंधित आपसे इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रिहंद जो परियोजना है वो किस राज्य से संबंधित है, तो आपको ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश से। तो ये सारी चीज़ें उत्तर प्रदेश से रिलेटेड आपको अच्छे से ध्यान रखनी है, ये लगातार एग्जाम में पूछी जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय लोक दल आरएलडी के अध्यक्ष एवं पूर्व केंद्रीय मंत्री चौधरी अजीत सिंह का कोरोना की चपेट में आने से निधन हो गया। इनका जन्म उत्तर प्रदेश के किस जिले में हुआ था? ऑप्शन नंबर ए है वाराणसी, बी है मेरठ, सी है बलिया और डी है बांदा। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी मेरठ। राष्ट्रीय लोक दल आरएलडी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व केंद्रीय मंत्री चौधरी अजीत सिंह का 6 मई 2021 को निधन हो गया। चौधरी अजीत सिंह ने साल 1986 से अपने राजनीतिक सफर की शुरुआत की थी। वे बागपत से सात बार सांसद रह चुके हैं। अजीत सिंह केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री भी रह चुके हैं। वे ताकतवर जाट नेताओं में से एक माने जाते थे। पूर्व प्रधानमंत्री वीपी सिंह की कैबिनेट में दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से नवंबर 1990 तक वे केंद्रीय उद्योग मंत्री थे। अजीत सिंह का जन्म 12 फरवरी उन्नीस सौ उनतालीस को मेरठ में हुआ था। वे पूर्व प्रधानमंत्री और देश के बड़े किसान नेता चौधरी चरण सिंह के बेटे थे। तो दोस्तों आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि राष्ट्रीय लोक दल आरएलडी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष थे और पूर्व केंद्रीय मंत्री चौधरी अजीत सिंह का हाल ही में निधन हो गया है और ये पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह के बेटे थे, तो ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं कि ये थे चौधरी अजीत सिंह, जिनका हाल ही में कोविड की वजह से निधन हो गया है और ये उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले से संबंधित थे, यानी उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में इनका जन्म हुआ था। अगला क्वेश्चन है, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन मई 2021 के पहले सप्ताह के भीतर और दिल्ली के आसपास कितने चिकित्सीय ऑक्सीजन संयंत्र स्थापित कर रहा है? ऑप्शन नंबर ए है पाँच, बी है दस, सी है बारह और डी है पंद्रह। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए पाँच।
रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन मई 2021 के पहले सप्ताह के भीतर और दिल्ली के आसपास पाँच चिकित्सा ऑक्सीजन संयंत्र स्थापित कर रहा है। ये AIIMS trauma centre, doctor Ram Manohar Lohia अस्पताल, सफदरजंग अस्पताल, लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज और एक झज्जर हरियाणा के एम्स में स्थापित किए जाने हैं। डीआरडीओ तीन महीने के भीतर देश भर में 500 चिकित्सा ऑक्सीजन संयंत्र स्थापित करेगा। तो दोस्तों आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि जो डीआरडीओ है ये मई के पहले सप्ताह के भीतर दिल्ली के आसपास पाँच चिकित्सा ऑक्सीजन संयंत्र स्थापित कर रहा है। कहाँ कहाँ पे? तो ध्यान रखना है trauma centre, doctor Ram Manohar Lohia अस्पताल, सफदरजंग अस्पताल, लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज और एक झज्जर हरियाणा में एम्स जो है स्थापित किए जाने हैं। और तीन महीने के भीतर जो डीआरडीओ है वो देश भर में 500 चिकित्सा ऑक्सीजन संयंत्र स्थापित करेगा। तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और डीआरडीओ का फुल फॉर्म क्या होता है? तो defence research and development organisation DRDO का फुल फॉर्म होता है। अगला क्वेश्चन है, मई 2021 में जारी बल्लेबाजों के लिए आईसीसी टेस्ट प्लेयर रैंकिंग में विराट कोहली की रैंक क्या है? ऑप्शन नंबर ए है दूसरा, बी है तीसरा, सी है पांचवा और डी है सातवां। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी पांचवा। न्यूजीलैंड के कप्तान केन विलियमसन 919 अंकों के साथ चार्ट में सबसे आगे हैं और पूर्व ऑस्ट्रेलियाई कप्तान स्टीव स्मिथ उन्हें टक्कर देते हुए आठ सौ इक्यानवे अंकों के साथ नंबर दो पर हैं। सूची में तीन भारतीय खिलाड़ी हैं जिनमें कप्तान विराट कोहली 814 अंक के साथ पाँचवें स्थान पर सर्वोच्च भारतीय खिलाड़ी हैं। तो दोस्तों आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि जो न्यूजीलैंड के कप्तान हैं केन विलियमसन वो आईसीसी टेस्ट प्लेयर रैंकिंग में पहले स्थान पर हैं और कितने अंकों के साथ? तो 919 अंकों के साथ। और दूसरे नंबर पर हैं ऑस्ट्रेलियाई कप्तान स्टीव स्मिथ आठ सौ इक्यानवे अंकों के साथ। और इस सूची में जो पहले भारतीय खिलाड़ी हैं वो कौन है? तो विराट कोहली। और ये इस सूची में अगर देखा जाए तो पाँचवें स्थान पर हैं। कितने अंकों के साथ? तो 814 अंकों के साथ। अगला क्वेश्चन है, मई 2021 में दूरसंचार विभाग ने 5G परीक्षणों के संचालन के लिए निम्नलिखित में से किस दूरसंचार सेवा प्रदाता के आवेदन को स्वीकृति दी है? ऑप्शन नंबर ए है भारतीय एयरटेल, बी है रिलायंस जियो इन्फोकॉम, सी है वोडाफोन आइडिया और डी है उपरोक्त सभी। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी।
दूरसंचार विभाग ने 5G परीक्षणों के संचालन के लिए दूरसंचार सेवा प्रदाताओं के अनुप्रयोगों को स्वीकृति दे दी है। इसने 5G परीक्षणों के संचालन के लिए Bharti Airtel, Reliance Jio Infocomm, Vodafone Idea और एमटीएनएल जैसे दूरसंचार सेवा प्रदाताओं टीएसपीएस के अनुप्रयोगों को मंजूरी दे दी है। एनटीएसपी ने मूल उपकरण निर्माताओं और प्रौद्योगिकी प्रदाताओं एरिक्सन, नोकिया, सैमसंग और सी डॉट के साथ समझौता किया है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि दूरसंचार विभाग ने 5G परीक्षण के संचालन के लिए दूरसंचार सेवा प्रदाता जो कंपनी है कौन-कौन सी, Bharti Airtel, Reliance Jio Infocomm, Vodafone Idea और एमटीएनएल जो दूरसंचार सेवा प्रदाता कंपनी है, उन्हें 5G परीक्षण के संचालन के लिए स्वीकृति दे दी है। अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? ऑप्शन नंबर ए है सेमसी विचल, बी है विटोरा लेन, सी है मारिया रेसा और डी है इनमें से कोई नहीं। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Maria Ressa. UNESCO विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2021 से मारिया रेसा को सम्मानित किया गया। उन्हें यह पुरस्कार विशेष रूप से खतरे की स्थिति में प्रेस स्वतंत्रता की रक्षा करने के लिए दिया गया है। यूनेस्को गुइलेर्मो कैनो विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार का नाम कोलंबियाई पत्रकार गुइलेर्मो कैनो इसाजा के नाम पर रखा गया था। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि यूनेस्को विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो मारिया रेसा को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं, ये हैं मारिया रेसा जिन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, वैज्ञानिकों ने एक नए प्रकार के यूरेनियम की खोज की है जो अब तक का सबसे हल्का है। नए यूरेनियम को क्या कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए है यूरेनियम 117, बी है यूरेनियम 126, सी है यूरेनियम 214 और डी है यूरेनियम 232। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यूरेनियम 214। वैज्ञानिकों ने एक नए प्रकार के यूरेनियम की खोज की है जो अब तक का सबसे हल्का है। नया यूरेनियम, जिसे यूरेनियम 214 कहा जाता है, एक आइसोटोप या तत्व का एक प्रकार है जिसमें प्रोटॉन की तुलना में 30 अधिक न्यूट्रॉन हैं। न्यूट्रॉन के द्रव्यमान के कारण यूरेनियम 214 यूरेनियम 235 सहित अधिक आम यूरेनियम समस्थानिकों की तुलना में बहुत हल्का होता है, जिसका उपयोग परमाणु रिएक्टरों में किया जाता है और इसमें इक्यावन अतिरिक्त न्यूट्रॉन होते हैं। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि वैज्ञानिकों ने एक नए प्रकार के यूरेनियम की खोज की है जो कि अब तक का सबसे हल्का यूरेनियम है और उसका नाम क्या रखा गया है, तो ध्यान से अच्छे से रखना है, यूरेनियम 214 इसे कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, नासा के अंतरिक्ष यान पार्कर सोलर प्रोब ने किस ग्रह से एक प्राकृतिक रेडियो सिग्नल की खोज की है? ऑप्शन नंबर ए है शुक्र ग्रह, बी है मंगल ग्रह, सी है शनि ग्रह और डी है बुध ग्रह। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए शुक्र ग्रह। नासा के अंतरिक्ष यान पार्कर सोलर प्रोब ने शुक्र ग्रह से एक प्राकृतिक रेडियो सिग्नल की खोज की है। इन संकेतों का पता तब चला जब इस स्पेस प्रोब ने शुक्र के ऊपरी वायुमंडल पर उड़ान भरी। पार्कर सोलर प्रोब ने शुक्र के वायुमंडल को मापा है। यह 30 वर्षों में शुक्र ग्रह के वायुमंडल का पहला प्रत्यक्ष माप है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि नासा का जो अंतरिक्ष यान है पार्कर सोलर प्रोब, उसने शुक्र ग्रह से एक प्राकृतिक रेडियो सिग्नल की खोज की है। अब दोस्तों शुक्र ग्रह की यहाँ पर बात है तो शुक्र ग्रह से भी कई क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों अगर सौरमंडल में ग्रहों की बात की जाए तो कितने ग्रह हैं? आठ ग्रह सौरमंडल में हैं। कौन कौन से हैं? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण एवं वरुण। ये आठ ग्रह सौरमंडल में हैं। और दोस्तों जो प्लूटो ग्रह है ये एक बौना ग्रह है। तो आपको ध्यान रखना है कि बौने ग्रह कौन कौन से हैं? प्लूटो है, चेरॉन है, सेरस और 2003 यूबी 313 ये भी एक बौना ग्रह है। तो इससे भी संबंधित क्वेश्चन पूछा जाता है कि चेरॉन किस प्रकार का ग्रह है, तो आपको ध्यान रखना है ये बौना ग्रह है। ठीक है, अब दोस्तों अगर शुक्र ग्रह की बात करें तो ये पृथ्वी का सबसे निकटतम ग्रह है। और सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो ध्यान रखना है कि शुक्र जो ग्रह है वो सबसे चमकीला ग्रह है। और सबसे गर्म गर्म ग्रह कौन सा है? तो भी ध्यान रखना है कि शुक्र ग्रह जो है वो सबसे गर्म ग्रह है। और दोस्तों जो शुक्र ग्रह है इसे सांझ का तारा और भोर का तारा भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि शाम में पश्चिम दिशा में यह दिखाई देता है और सुबह के समय में पूरब दिशा में यह दिखाई देता है। इस वजह से इसे सांझ का तारा और भोर का तारा भी कहा जाता है। और दोस्तों ये जो शुक्र ग्रह है इसे पृथ्वी का भगिनी ग्रह भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसका घनत्व, आकार और व्यास वो पृथ्वी के समान है। इस वजह से इसे पृथ्वी का भगिनी ग्रह कहा जाता है। और दोस्तों शुक्र ग्रह से संबंधित एक क्वेश्चन और आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि शुक्र ग्रह के पास कोई भी उपग्रह नहीं है। ठीक है, तो ध्यान रखना है कि शुक्र के पास कोई भी उपग्रह नहीं है। तो दोस्तों ये सारे जो क्वेश्चन है वो शुक्र ग्रह से रिलेटेड आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं और ये लगातार एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस कंपनी ने दुनिया का सबसे बड़ा हवाई जहाज का सफल उड़ान परीक्षण किया है? ऑप्शन नंबर ए है स्ट्रेटोलॉन्च, बी है नेती लेवारिस, सी है ट्रिपीवेच और डी है स्पेस एक्स। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए स्ट्रेटोलॉन्च।
अमेरिकी कंपनी स्ट्रेटोलॉन्च ने कैलिफोर्निया के मोजेव रेगिस्तान में दुनिया के सबसे बड़े हवाई जहाज़ का सफल उड़ान परीक्षण किया। इसे दुनिया के सबसे बड़े हवाई जहाज़ हाइपरसोनिक वाहनों के लिए परिवहन के लिए डिज़ाइन किया गया था, जिसमें अब तक का सबसे लंबा पंख लगाया गया है। स्ट्रेटोलॉन्च कंपनी का लक्ष्य पाँच लाख पचास हज़ार पाउंड का पेलोड ले जाने की क्षमता वाला जहाज़ विकसित करना है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि अमेरिकी कंपनी है स्ट्रेटोलॉन्च, इसने कैलिफोर्निया के मोजेव रेगिस्तान में दुनिया के सबसे बड़े हवाई जहाज़ का सफल उड़ान परीक्षण किया है। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है कि ये एक अमेरिकी कंपनी है। अगला क्वेश्चन है, मई 2021 में निम्न में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में हल्के लक्षणों वाले कोविड नाइन्टीन रोगी जिन्हें ऑक्सीजन की आवश्यकता है के लिए 10 ऑटो एम्बुलेंस लॉन्च किए गए? ऑप्शन नंबर ए है उत्तर प्रदेश, बी है दिल्ली, सी है पंजाब और डी है चंडीगढ़। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी दिल्ली। 4 मई 2021 को दिल्ली में हल्के लक्षणों वाले कोविड नाइन्टीन रोगी जिन्हें ऑक्सीजन की आवश्यकता है के लिए 10 ऑटो एम्बुलेंस लॉन्च किए गए। मरीज अस्पतालों तक पहुंचने के लिए एम्बुलेंस में परिवर्तित इन ऑटो की मुफ्त सेवा का लाभ उठा सकते हैं। प्रत्येक ऑटो एम्बुलेंस एक ऑक्सीजन सिलेंडर और एक सैनिटाइजर से सुसज्जित है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो दिल्ली है वहाँ पर कोविड नाइन्टीन रोगी जिन्हें ऑक्सीजन की आवश्यकता है तो उनके लिए 10 ऑटो एम्बुलेंस लॉन्च किए गए। अब दोस्तों यहाँ पर दिल्ली की बात है तो दिल्ली के बारे में जानते हैं। ये है मैप में दिल्ली। दिल्ली की कैपिटल है न्यू दिल्ली। दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल और दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं अनिल बैजल। और दोस्तों जो दिल्ली है वो भारत की राजधानी कब बना? तो ध्यान रखना है 1911 में। कब? 1911 में। और इससे पहले भारत की राजधानी क्या थी? तो कलकत्ता इससे पहले भारत की राजधानी थी। और दोस्तों नई दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? तो ध्यान रखना है 13 फरवरी। कब? 13 फरवरी 1931 को। 13 फरवरी 1931 को नई दिल्ली भारत की राजधानी बनी। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें दिल्ली से रिलेटेड आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। तो दोस्तों ये थे 7 मई से संबंधित उत्तर प्रदेश करंट अफेयर और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं पिछले वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मिट्टी के खिलौनों को जीआई टैग देने की घोषणा की है? इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर ए था तमिलनाडु। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब दिए। और मैं फिर से कहता हूँ कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग उसका आंसर जरूर किया करो। यह है आज का क्वेश्चन, हाल ही में किसने पश्चिम बंगाल की तीसरी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली? ऑप्शन नंबर ए है अशोक गहलोत, बी है राहुल गांधी, सी है पिनरई विजयन और डी है ममता बनर्जी। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.